सवनातन दर्म में वैदिक जोतिश में मूरत का बहुत मैत्व है किसी भी शुब काम को अगर अच्छे मूरत पर प्रारम्व किया जाए तो उसके सफ़लोने की संभावना बढ़ जाती है आज हम बात करेंगे पंचक, पंचक क्या होते हैं कि इन पंचकों में किन कारियों को नहीं करना चाहिए, किन कारियों को कर सकते हैं और साल 2024 में पंचक की सारी डेट स्तारी कब आएंगी पंचक जो होता है वहां धनिष्टा नक्षत्र के तित्य चरन से रेवती नक्षत्र तक यहाग पंचक आता है, यानि इसमें मकर, कुंब और मीन राशी का कुछ अंश आ जाता है इन पंचक में कौन से कारे नहीं करने चाहिए पंचक में शासरा आदेश देता है पांच कारे प्रमुकता से नहीं करने चाहिए पंचक में ऐसा आदेश है कि दक्षिन दिशा की और यात्रा इसे में करना अबर जिते यानि जहां आप आप रहते हैं वहां से दक्षिन दिशा की यात्रा नहीं करना चाहिए मकाम और दुकान अगर आप बनवा रहे हैं तो उनकी छत स्लैब इसमें नहीं डालना चाहिए चार पाई आप पलंग का काम बना रहे हैं तो वह नहीं करना चाहिए और शव का दहा अगर कोई व्यत्ति क कि मृत्य हो गई है तो प्रयास करी कि अगर पंचक में है तो उसका निवारान करके करना चाहिए उनका अंतिम संस्कार और फिर बास की चटाई दीवार प्रारम करना स्टंबार ओपन करना यह फिर लकड़ी फरनीचर से सम्मधित कोई भी कारी तो प्रमुक्त से यह पांच का मीनमै तो जनौरी के मैने में पंचक प्रारम्ब होंगे तेरा जनौरी दोजयार चोबीस शनिवार को रात्री के ज्यारा बचकर के 25 मिनट और समाप्त होंगे 18 जन्मरी 2024 गुरुवार को रातरी के 3 बचकर के 33 मिनिट इसके बाद फरवरी के महिने में पंचक प्रारंब होंगे शनिवार 10 फरवरी 2024 प्रातह 10 बचकर के 2 मिनिट और समाप्त होंगे बुद्वार 14 फरवरी 2024 को प्रातह 10 बचकर के 43 मिनिट इसके बाद गेंगे शुकरवार 8 मार्च 2024 को रात्री के 9 बचकर के 20 मिनिट और पंचक समाप्त होंगे मंगलवार 12 मार्च 2024 को रात्री के 8 बचकर के 29 मिनिट इसके बाद एपरल के महिने में पंचक प्रारम होंगे शुकरवार 5 अपरल 2024 सुबह के 7 बचकर के 12 मिनिट और पंचक समाप्त हो होंगे मंगलवार 9 April 2024 को प्राता साथ बचर के 32 मिनिट इसके बाद मई के महीने में पंचक प्रारंग होंगे गुरुवार 2 मई 2024 को दोफिर के 2 बच करके 32 मिनिट और यह समाप्त होंगे सुमवार 6 मई 2024 को शाम के 5 बच करके 33 मिनिट इसके पंचक मही महीने मही रहेंगे 29 मई 2024 बुद्वार को रात्री के 8 बच करके 6 मिनिट को लगेंगे और समाप्त होंगे तीन जुन दोजार चौबीस को सोमार रात्री के एक बच करके 40 मिनिट इसके बाद पंचक लगेंगे 26 जुन दोजार चौबीस बुद्वार को एक बच करके 49 मिनिट रात्री के और यह समापत होंगे रविवार 30 जून 2024 को 7 बच करके 34 मिनिट इसके बार जुलाई के महिने में पंचक रहेंगे 23 जुलाई 2024 मंगलवार को 9 बच करके 20 मिनिट सुबह और यह समाप्त होंगे 27 जुलाई 2024 शनिवार को 2 फिर के 1 बजे इसके बार अगस के महिने में पंचक प्रारम होंगे 19 अगस 2024 सोमार को शाम के साथ बजे और पंचक समापत होंगे 23 अगस 2024 शुकरवार को शाम के साथ बज़ करके चौपन मिनिट इसके बाद सितंबर के महिने में अगर हम देखें तो पंचक प्रारम होंगे 16 सितंबर 2024 सोमार को प्राता पांच बज़ करके 24 मिनिट और पंचक समाप्त होंगे शुकरवार 20 सितंबर 2024 को प्राता 5 बच करके 15 मिनिट इसके बाद अक्टोबर के महिने में पंचक प्रारम होंगे 13 अक्टोबर 2024 इस दिन रविवार को दोफेर के 3 बच करके 44 मिनिट को प्रारम होंगे और समापकत होंगे गुरुबार 17 अक्टॲबर 2024 को शाम के 4 बचकर के 20 मिनिट इसके बाद नौमबर के म Cisco में पंचक रहेंगे 9 नौमबर 2014 शनीवार को रातरी के zadगा 17 मिनिट को लगेंगे और समापकत होंगे 14 नौमबर 2024 गुरुवार को प्रातर तीन बचकर के 11 मिनिट इसके बाद साल 2024 का अंतिंग पंच्चिव का मौत रहेगा शनिवार 7 दिसंबर 2024 को प्रातर पांच बचकर के 7 मिनिट और पंचक समाप तो होंगे 11 दिसम्बर 2024 वुद्वार को प्राता 11 बच करके 48 मिनिट तो यह थे साल 2024 में पंचक के मोर्थ प्रयास करीगा जो पांच कारी मैंने पूर्वे में बताये थे वह पांच कारी इन पंचकों में नहीं होने चाहिए इसके अलाबा अन्य सभी शुब कारियों में आप पंचक को ल नहीं है तो यह पांच कारी है उन्हीं में पंचक को छोड़ देना चाहिए उसके अलाबा पंचक को स्विकारी किया जा सकता है